Very good morning students. Hope you all are good. Student as you all know हम लोग चैप्टर नंबर फोर पढ़ रहे थे और जिसमें हम लोग एक्सरसाइज 4.4 को सॉल्व कर रहे थे और इसमें हम लोगों ने प्रॉब्लम फर्स्ट से लेकर प्रॉब्लम फोर तक सॉल्व कर लिया है। तो आज जो रेस्ट प्रॉब्लम रह गई हैं उन्हें हम लोग सॉल्व करना सीखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो स्टूडेंट ये है आपकी एक्सरसाइज नंबर फोर पॉइंट फोर और हम लोग सॉल्व कर रहे थे प्रॉब्लम नंबर हम लोग कौन कौन से क्वेश्चन को सॉल्व कर चुके हैं तो first second and third and fourth को सॉल्व कर लिया है और आज हम लोग जो सॉल्व करने वाले हैं वो है प्रॉब्लम नंबर फाइव। तो चलिए स्टार्ट करते हैं प्रॉब्लम नंबर फाइव को सॉल्व करना। तो आप यहाँ पे सबसे पहले पढ़िए कि यहाँ पे करना क्या है और लिखा क्या हुआ है। तो देखिए प्रॉब्लम नंबर फाइव में राइट है find the fractions of the given numbers. जो दिए गए नंबर हैं उनका Fraction फाइंड आउट करना है। अब देखिए यहाँ पे प्रॉब्लम कुछ किस तरह से लिखी हुई है, ए एंड डी। इधर आपको सही से दिख रहा होगा हो। Three by four of twenty four means twenty four का थ्री बाई फोर आपको फाइंड करना है। कैसे करेंगे इसे, चलिए बताती हूँ मैं। सो स्टूडेंट फर्स्ट प्रॉब्लम क्या थी आपकी, three by four of twenty four. तो इसे कैसे राइट कर लेंगे हम लोग, इसे हम लोग राइट कर सकते हैं यहाँ पर three upon four into twenty four. ठीक है, इसको हम लोग इस तरह से राइट कर सकते हैं। और अब इसे सॉल्व करिए तो क्या करेंगे, यहाँ पर हम देख सकते हैं कि four and twenty four same table के नंबर्स हैं। Four and twenty four same table के नंबर हैं तो हम इन्हें कैंसिल आउट कर सकते हैं। फोर वन जा फोर एंड फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर। ठीक है, ये कैंसिल हो सकते हैं क्योंकि ये सेम टेबल के नंबर हैं। तो या इस तरह से जो आपका यहाँ पर आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, three into six. Twenty four के प्लेस पर सिक्स राइट कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि फोर से मैंने ट्वेंटी फोर को सॉरी फोर से मैंने ट्वेंटी फोर को डिवाइड किया है। और यहाँ पर क्या आ जाएगा, नीचे वन आ जाएगा क्योंकि फोर वन जा फोर डिवाइड हुआ है। स्टूडेंट अब क्या होगा, अगर किसी भी नंबर के नीचे वन राइट है तो उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है क्योंकि हमें लास्ट में वो नंबर ही मिलता है। तो इस तरह से मैं यहाँ लिख सकती हूँ थ्री इंटू सिक्स। ठीक है, थ्री अपॉन वन था तो कंफ्यूज मत होइएगा कि वन कहाँ गया। अगर किसी भी नंबर के डिनोमिनेटर में वन है तो हम उसे रिमूव कर सकते हैं। ठीक है, अब काउंट करिए यहाँ पे थ्री की table six time, six three जा एटीन, और ये क्या हो गया आपका आंसर हुआ। क्लियर हुआ सारे स्टूडेंट को ये कैसे सॉल्व किया गया है। यहाँ पर राइट था ऊपर Three upon four of twenty four. तो three upon four of twenty four आपने फाइंड किया कैसे? थ्री अपॉन फोर को ट्वेंटी फोर से मल्टीप्लाई किया। अब आप देख पा रहे होंगे कि ये जो डिनोमिनेटर है और जो ये न्यूमरेटर है, दोनों ही सेम टेबल के नंबर हैं, तो हम इसे कैंसिल कर देंगे। जब हमने इसे कैंसिल किया तो हमें फोर के प्लेस पर वन फाइंड हुआ और ट्वेंटी फोर के प्लेस पर सिक्स। कैसे? फोर वन जा फोर एंड फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर। क्लियर हुआ? और इसके बाद हम लोगों ने यहाँ पर राइट कर दिया वन और यहाँ पर सिक्स। तो वन फोर के प्लेस पर आया और सिक्स ट्वेंटी फोर के प्लेस पर क्यों आया? क्योंकि हमने डिवाइड किया। और मैंने अभी बताया अगर किसी भी नंबर के डिनोमिनेटर में वन हो तो हम उसे रिमूव कर सकते हैं। तो इसलिए मैंने यहाँ पर क्या लिख दिया, थ्री इंटू सिक्स। और जब थ्री और सिक्स को मल्टीप्लाई किया then answer क्या मिल गया, एटीन। क्लियर हो गया सभी को? चलिए नेक्स्ट प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं। स्टूडेंट्स सिमिलरली ही हम नेक्स्ट प्रॉब्लम को भी सॉल्व करेंगे। जैसे यहाँ पर क्या राइट है, three upon two upon three of eighteen. Means आपको क्या करना है, एटीन का two by three find out करना है। तो चलिए सॉल्व करते हैं इसे भी। स्टूडेंट हम इसे भी सिमिलरली सॉल्व करेंगे जैसे अभी इसके पहले सॉल्व किया था। तो क्या लिख सकते हैं हम लोग, three upon four into eighteen, ये राइट कर सकते हैं। अब देखिए आप फोर और एटीन सेम टेबल के नंबर हैं, दोनों ही टू से कैंसिल आउट हो सकते हैं। तो हम इन्हें कैंसिल कर सकते हैं, टू टू जा फोर होगा एंड टू नाइन जा एटीन आएगा। क्लियर हुआ? तो ये दोनों ही कैंसिल आउट हो सकते हैं। तो हम लोग यहाँ पर क्या राइट कर सकते हैं, three upon two into nine, ये राइट कर सकते हैं हम लोग। अब आगे देखिए क्या करेंगे, न्यूमरेटर को न्यूमरेटर में मल्टीप्लाई और डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई। तो डिनोमिनेटर तो यहाँ पर बस एक ही नंबर के नीचे है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा ये nine into three into nine upon two. तो सॉल्व करिए, आंसर क्या आ जाएगा यहाँ पे, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन अपॉन टू। हम इस नंबर को क्या मिक्स्ड में चेंज कर सकते हैं? बिल्कुल चेंज कर सकते हैं। क्यों कर सकते हैं? क्योंकि यहाँ पर जो डिनोमिनेटर है वो न्यूमरेटर से छोटा है, इसलिए हम लोग इसे मिक्स्ड में भी चेंज कर सकते हैं। तो चलिए इसे मिक्स्ड में भी चेंज कर देते हैं। तो यहाँ पर आ जाएगा टू, तो क्या लिख सकते हैं यहाँ पे, टू वन जा टू, टू थ्री जा twenty seven, sorry two three जा सिक्स, और यहाँ पर सेवन है तो यहाँ पर क्या बच जाएगा, वन, तो हो जाएगा thirteen whole one by two. आप इस तरह से भी लिखते हैं आंसर, वो फिर भी करेक्ट माना जाएगा, उसे रॉन्ग नहीं कहेंगे हम। लेकिन आपको मिक्स्ड में चेंज करना आता है तो आप मिक्स्ड में भी नंबर को चेंज कर सकते हैं। क्लियर हो रहा है सारे स्टूडेंट को? बहुत सारे स्टूडेंट में भी भूल गए हों कि हम लोग इम्प्रॉपर Fraction को मिक्स्ड में कैसे चेंज करते हैं, तो जो बच्चे भूल गए होंगे वो अपनी क्लास के ग्रुप में मुझे बता देंगे ताकि मैं वीडियो सेंड कर दूं मिक्स्ड को इम्प्रॉपर में चेंज करना और इम्प्रॉपर में मिक्स्ड को चेंज करने वाला, और आप उसे फिर से देख लें। वैसे आप लोगों ने उस वीडियो को देखा हुआ है और सॉल्व करना सीखा भी हुआ है, लेकिन मोस्टली बच्चे यही बोलेंगे कि उन्हें समझ में नहीं आया और वो भूल गए हैं। तो आप अगर क्लास में अगर किसी को प्रॉब्लम होगी तो आप बता देंगे, then मैं आपको वीडियो सेंड कर दूंगी, आप उस वीडियो को देख लेंगे और फिर मिक्स्ड में, मिक्स्ड को इम्प्रॉपर में और इम्प्रॉपर को मिक्स्ड में चेंज करना सीख लेंगे। सो स्टूडेंट, इस तरह से मैंने आपको दो प्रॉब्लम समझा दी है। आप लोग बाकी की सारी प्रॉब्लम खुद से ट्राई करेंगे और उसे सॉल्व भी करने के लिए कोशिश करेंगे बिना किसी से पूछे हुए। आप इस वीडियो को ध्यान से देखेंगे, जैसे मैंने समझाया है ऐसे ही आप सॉल्व करने के लिए ट्राई करेंगे और आपका जो भी आंसर आएगा आप उसे अपने ग्रुप में सेंड करिएगा और मैं करेक्शन करूंगी। अगर कुछ मिस्टेक होगा तो मैं उसे सही करूंगी, लेकिन आप लोग सारी प्रॉब्लम को खुद ही ट्राई करेंगे। और बहुत सारे बच्चे ऐसा भी बोल रहे थे कि शायद उन्हें पिछला वर्क समझ में नहीं आया है, तो बच्चों पहले आप लोग अच्छे से वीडियो को देखिए ध्यान से, तब जाकर समझ में आएगा। अगर आपको एक बार में नहीं समझ में आता है तो आप वीडियो को कई बार देख सकते हैं, लेकिन आप जब भी देखें तो उसे ध्यान से देखें, क्योंकि जब तक आप ध्यान से नहीं देखेंगे और समझने की कोशिश नहीं करेंगे तो वो समझ में नहीं आएगा। सो स्टूडेंट, आपका जितना भी प्रॉब्लम नंबर, अ, फाइव में जितने भी क्वेश्चंस हैं, जितने भी प्रॉब्लम्स हैं, आप उन्हें सभी, सभी को अपनी कॉपी पर सॉल्व करेंगे। फ्रॉम ए टू एफ इन सबको अपनी कॉपी पर सॉल्व करेंगे। जो भी आंसर आता है सही या गलत आप उसे करेक्शन के लिए सेंड करेंगे, और अगर आप कुछ गलत करेंगे तो मैं करेक्ट करके बताऊंगी भी। क्लियर हो गया? तो स्टूडेंट बस आज की वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग न्यू एक्सरसाइज स्टार्ट करेंगे।